बाइक पर बच्चों को स्कूल छोडने जा रहे पेता को डंपर ने टककर मार दी हादसे में पेता घायल हो गया वही दो बच्चे बाल बाल बच गए गनिमत यह रही कि बड़ा हादसा टल गया हादसे में बाइक डंपर के नीचे बुरीतरे से फस गई इस दोरान डंपर का ड्राइवर गाड़ी छोड़ कर फरार हो गया सुचना मिलने पर सदर पुलिस मौके पर पहुँची और डंपर को जब्द कर लिया है गटना बाडमेर शहर के गडरा रोड सरकिल की है जहां इस्थानिया निवासी बुराराम सुथार अपने दो बच्चों को बाइक पर बैठा कर इस्कूल चोड़ने के लिए जा रहे थे घर से कुछ दूरी पर अंडर ब्रिज के पास पीछे से आ रहे डंपर ने बाइक को टकर मार दी गरनीमत यह रही कि बुराराम वाब बच्चे गाड़ी के नीचे नहीं आए लेकिन डंपर के आगे के दोनों टायरों के बेच उनकी बाइक फस गई हाथसी में बुराराम को मामूली चोटे आए इस दोरान लोगों की भारी भीड जमा हो गई वहीं डंपर का ड्राइबर गाड़ी छोड़ कर मौके से परार हो गया सूचना मिलने पर पुलिस भी मौके पर पहुँची पुलिस ने डंपर को जब्त कर लिया है और बुराराम का प्रात्मे के लाज करवाया गया बाइक सबार भुराराम ने बताया कि घर से निकलकर अंडर ब्रेज के पास ही पहुचा था कि पीछे से डंपर गाड़ी ने मेरे उपर चड़ा दी मैं जोड-जोड से चिलाया ताब जाकर ड्राइवर ने डंपर को रोका बड़ी मुश्कल से बच्चों और खुद को डंपर के नीचे से निकाला है बड़ा बच्चा मेरे पीछे बैठा था और चोटा बच्चा आगे बैठा था बच्चों के दातों वा पोटों पर चोट लगी है बाडमेर जिला समवदता लक्षमर चोधरी की रिपोर्ट